हेलो दोस्तों, welcome to CBM training YouTube channel. चलिए आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वीवो के जो न्यू सिक्योरिटी के फ़ोन आ रहे हैं वो अनलॉक करने के बाद कई सारे लोगों से डेड हो जा रहे हैं, तो उसे रिकवर कैसे करना है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपका जो हैंडसेट है उसमें कुछ हार्डवेयर प्रॉब्लम आ गया है अनलॉक करते समय, या फिर अभी सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम ही है। तो उसके लिए यहाँ पे कुछ बातें मैं बता रहा हूँ, वो आप ध्यान से देखिए। वीडियो को हमने वॉइस ओवर किया है, लेकिन इसमें कंप्यूटर की कुछ आपको जो म्यूजिक है वो बैकग्राउंड में सुनाई देगी। तो पोर्ट का इंफॉर्मेशन, हमें पोर्ट का साउंड सुनना है। देखिए पोर्ट की इंफॉर्मेशन यहाँ पे आ रही है, मीडियाटेक यूएसबी पोर्ट और फिर प्रीलोडर पोर्ट। यहाँ पे हमने वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड किया है तो पोर्ट जल्दी आ रहा है और जल्दी जा रहा है। अगर पोर्ट इस तरीके से आ रहा है और जा रहा है तो इसका मतलब ये सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम ही है। लेकिन अगर पोर्ट कंटिन्यूअसली बना हुआ है तो इसका मतलब ये होता है कि इसमें लाइन ब्रेक हो गई है। तो न्यू सिक्योरिटी के जो फ़ोन आ रहे हैं उससे सी एल के पॉइंट को ग्राउंड के साथ शॉर्ट करके हमें फ़ोन को अनलॉक करना होता है, तभी वो बूट करता है। तो दोस्तों ये हैंडसेट हमारे पास किसी शॉपकीपर से आया है और वो इस फ़ोन को हैंड मतलब इस हैंडसेट को अनलॉक कर रहे थे और फिर डेड हो गया। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि अनलॉक करते समय कई बार ऐसा होता है जो सी एल के का रजिस्टर हो जाता है, रजिस्टर रहता है, रजिस्टेंस, वो कभी ब्रेक हो जाता है। तो आपको उसे डायरेक्ट जंपर करना है और देखना है अगर इस तरीके से पोर्ट आ रहा है और जा रहा है, ये बात को ध्यान रखना है। तो फिर आपको सीधा सॉफ्टवेयर कर देना है, चाहे आप फ्री टूल से करें या पेड से करें। पेड से करने से क्या रहता है कि हमें डी ए ऑथेंटिकेशन ये सब ढूंढना नहीं पड़ता है, बाईपास टूल भी ढूंढना नहीं पड़ता है। तो देखिए मैं सी एम टू यूज़ कर रहा हूँ और मैं इससे फाइल को लोड करके फ्लैशिंग कर रहा हूँ। अब जब फ्लैशिंग करोगे तो आपका ये पोर्ट क्या हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा। तो इसका मतलब आपके फ़ोन में सॉफ्टवेयर हो रहा है। तो यहाँ पे बस बात ध्यान, ध्यान देने वाली बस यही है कि अगर पोर्ट कंटिन्यू बना हुआ है तो समझ लीजिए आपका जो सी एल के का लाइन है वो ब्रेक हो गया है, आप उसे जंपर करिए, सिंपल सी बात। और अगर पोर्ट आ रहा है जा रहा है तो इसका मतलब आपको सीधा सॉफ्टवेयर कर देना है, फ्लैशिंग कर देना है, तो आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।
तो दोस्तों, इस वीडियो को बनाने का मतलब यही था कि आपको पता कैसे चलेगा कि अनलॉक करने के बाद अब आप उसको रिकवर कैसे करेंगे, सॉफ्टवेयर करके या फिर उसमें कुछ हार्डवेयर करना है। तो अगर पोर्ट कंटिन्यू बना हुआ है तो हार्डवेयर करना पड़ेगा, यानी जंपर लगाना पड़ेगा। और अगर पोर्ट आ रहा है जा रहा है तो इसका मतलब आ, उसकी लाइन ओके है और आपको सॉफ्टवेयर करना है, फिर आपका फ़ोन रिकवर हो जाएगा। तो देखिए, जब आप सॉफ्टवेयर करने लगोगे तो जो पोर्ट आता रहता है जाते रहता है वो रुक जाएगा। तो देखिए, अभी हम इसमें सॉफ्टवेयर कर रहे हैं कंप्लीट, इसमें फ्लैशिंग हो रही है और फ्लैशिंग में थोड़ा टाइम लगता है। जैसे ही सॉफ्टवेयर कंप्लीट होता है फिर हम आपको दिखाते हैं ये फ़ोन कम्प्लीटली ऑन करके। तो इंटरनेट पे बहुत सारे वीडियो रहते हैं, हम वीडियो को इसलिए बना रहे हैं क्योंकि हम इसमें आपको समझाते भी हैं और अगर आप वीडियो को देख करके अगर आपका कुछ काम बनता है या आपको कुछ पता चलता है या आपको आइडिया लगता है, थोड़ी सी भी अगर हेल्प होती है आपकी, तो आप हमारे वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सपोर्ट दीजिए, जिससे हम और भी वीडियो बनाते रहें। तो देखिए, फ्लैशिंग कंप्लीट हो गया है और अब हम जो है इस मोबाइल को एक बार डिसकनेक्ट करके दोबारा बैटरी लगा करके चालू करके आपको दिखाते हैं। देखिए, मैं एक बार बैटरी निकाला, लगाया और अभी ये हैंडसेट खुला हुआ है तो मैं इसका पावर बटन प्रेस कर लेता हूँ और देखिए ये फ़ोन एक ही बार में कंप्लीट ऑन हो गया। तो इसका मतलब जो है कि अगर इस तरीके से आपको पोर्ट आ रहा है, जा रहा है, दिखा रहा है, तो इसका मतलब समझ लीजिए कि इसमें सॉफ्टवेयर करने से ही आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है कि इसमें हमने अनलॉक किया, सेट डेड हो गया, अब कस्टमर क्या कहेगा, तो आप सीधा सॉफ्टवेयर कीजिए और आपका हैंडसेट ऑन हो जाएगा। तो अब ये ऑन हो गया है तो मैं इसको फ़िलहाल पूरा तो दिखा दूँगा, लेकिन आगे जो है आप समझ गए होंगे, आपको हेल्प मिल गया होगा। और इस वीडियो से अगर आपको कुछ हेल्प मिलता है तो आप हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए। वीडियो आप देखते रहिए। हमने वीडियो वीडियो हम रिकॉर्ड करते हैं उसमें स्टूडेंट को समझाने के लिए, तो यहाँ पे हम बताते हैं। बहुत सारे लोग भी वीडियो बनाते हैं, लेकिन बैकग्राउंड में म्यूजिक चलता है या फिर और कुछ रहता है तो उससे आपको समझ में नहीं आता है, तो आप कंफ्यूज होते रहते हैं। लेकिन हम वीडियो इसलिए जब भी बनाते हैं तो वॉइस के साथ बनाते हैं कि वीडियो देख करके आप जो है इस तरीके से करेंगे और उसका मतलब आपको बताते हैं तो समझ में आएगा।
तो फ़ोन ऑन हो गया है कम्प्लीटली। फर्स्ट टाइम बूट करने में काफ़ी समय लगता है, तो ये भी बूट कर रहा है। तो देखिए कंप्लीट हैंडसेट ऑन हो गया है। अब हम इसको आगे बढ़ा लेते हैं और इसके जो लॉक्स हैं वो हमें अगले आदमी ने बताया था कि ये पूरा प्रोसेस डन हो गया था और उसके बाद फिर भी ये सेट डेड हो गया। तो इसको जो है उन्होंने काफ़ी प्रयास किया कि ऑन हो जाए सॉफ्टवेयर से, लेकिन उसके बाद ये सॉफ्टवेयर के लिए डिटेक्ट नहीं होता था क्योंकि इसमें थोड़ा हार्डवेयर प्रॉब्लम भी आ गया था, यानी सेल के का लाइन ब्रेक हो गया था। हमने इसको जंपर किया, उसके बाद पोर्ट बनाना चालू किया, फिर हमने इसमें सॉफ्टवेयर किया। तो इस तरीके से फिर ये लास्ट में जा कर के सॉफ्टवेयर कंप्लीट होने के बाद हैंडसेट ऑन हुआ और इसका जो आई नंबर वगैरह है वो सभी इसमें वैलिड है, कोई चीज़ डिस्टर्ब नहीं हुआ है। तो अब हम इसको कस्टमर को वापस कर देंगे। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद और हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Okay, thank you.